शहर के मुख्य बाजार परिसर सीताबर्डी की Ajay garment and general stores की दुकान में रविवार की दोपहर शॉर्ट सर्किट से भीषण आग लग गई। आग की सूचना मिलते ही मनपा मुख्यालय में अग्निशमन विभाग के प्रमुख तुषार बाराहते के नेतृत्व में सात वाहनों को भेजा गया। करीब चार घंटे की लंबी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका। इस दौरान इमारत के ऊपरी माले में महिला समेत बच्ची फंस गई थी। अग्निशमन के दल ने दोनों को सुरक्षित रूप से बाहर निकाला है। रविवार को भारी भीड़ के चलते अग्निशमन विभाग को आग बुझाने में भारी मशक्कत करनी पड़ी। सीताबर्डी के अजय गारमेंट और जनरल स्टोर्स की इमारत है। इस इमारत के दो मालों पर गारमेंट और कॉस्मेटिक समेत सौंदर्य प्रसाधन की सामग्री का गोदाम भी बनाया गया है। इमारत के ऊपरी दो मालों पर चौरसिया परिवार का चार भाइयों के परिवार का निवास स्थान भी है। रविवार को दोपहर में इमारत के ग्राउंड फ्लोर पर शॉर्ट सर्किट से कपड़ों में आग लगी। देखते ही देखते आग ने रौद्र रूप धारण कर इमारत को अपने घर में ले लिया। ऐसे में ऊपरी माले से परिवार के सदस्य सुरक्षित रूप में निकल गए, लेकिन प्रशांत चौरसिया की पोती परी और पत्नी जयंती आग के चलते निकल नहीं पाए। अग्निशमन दल की ओर से बचाव कार्य करते हुए पिछले हिस्से से बच्ची और दादी को सुरक्षित रूप में निकाला गया। इसके बाद आग पर काबू पाने का प्रयास आरंभ किया गया। आग के चलते पूरी इमारत की सामग्री जलने से करोड़ों के नुकसान का अनुमान है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.